जी हां, नमस्कार साथियों, एक और बड़ी खबर kota jila से मिल रही है। जिले के भीमगंज थाना पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए मध्य प्रदेश से आई अफीम सप्लाई करने के दौरान एक महिला को पकड़ा है, जिसे तलाश के दौरान साढ़े तीन किलो अफीम उसके पास से बरामद कर ली है। दरअसल वहीं पुलिस का कहना है कि गश्त के दौरान रेलवे स्टेशन के पास स्थित साइकिल स्टैंड पर महिला अकेली बैठी हुई थी, उसके पास बैग रखा था। पुलिस की जीप को देखते हुए उठकर चलने लगी। इस दौरान पुलिसकर्मियों ने उस पर शक हुआ तो उसे रुकवाया और वहां अकेले बैठे होने का कारण पूछा। इसके दौरान वह टालम टाल करने लगी और पुलिसकर्मियों ने उसकी तलाश की तो तीन किलो पाँच सौ चालीस ग्राम अफीम बरामद की गई है। पुलिस ने बताया कि मध्य प्रदेश के मंदसौर निवासी ममता बाई सोनी को पकड़ा है। पुलिस का कहना है कि शुरुआती पूछताछ में वह टालम टोल करने लगी। इसके बाद उसने कहा कि कोटा में ये बैग किसे पहुंचाने आई हूं। इस दौरान महिला ने बैग देने वाले का नाम नहीं बताया और महिला के अनुसार स्टेशन के बाहर ही किसी को आकर ये बैग देना था। अब पुलिस बैग देने वाले और कोटा के सप्लायर के बारे में जानकारी जुटा रही है। फिलहाल आपको बता दें कि अफीम की कीमत साढ़े चार लाख रुपए बताई गई है। वहीं पुलिस द्वारा बैग देने वाले कोटा और कोटा के सप्लायर के बारे में जानकारी जुटा रही है। सो दोस्तों, आप सभी को इस प्रकार की खबरें दिखाना विचलित करना नहीं, बल्कि समाज में बढ़ रहे ऐसे अपराधों से बचा जा सके। सो दोस्तों, प्रदेश भर की तमाम खबरों के लिए बने रहिए चैनल से। अगर आप चैनल से नए जुड़े हैं तो दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद दोस्तों।